नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, भारत में एक कहावत बहुत ही प्रचलित है, एक अनार सौ बीमार। अर्थात अनार एक ऐसी महाऔषधि है जो अनेकों बीमारियों का उपचार है। यह अपने स्वास्थ्य के लिए पोषक गुणों की वजह से विश्व भर में प्रसिद्ध है। अनार फाइबर के साथ साथ विटामिन सी, के और बी का बहुत अच्छा स्रोत है। इसमें लोहा, magnesium, phosphorus, potassium, folate, manganese, selenium, zinc जैसे और भी अन्य पोषक तत्व निहित हैं। यह फल ओमेगा सिक्स फैटी एसिड का भी एक अच्छा स्रोत है। अनार का फल ही नहीं अपितु इसका हर एक अंश शरीर के स्वास्थ्य के लिए लाभदायक है। अनार के पेड़ की जड़ें, पत्तियां, छिलका, बीज इत्यादि सभी औषधीय प्रयोजनों के लिए उपयोग की जाती है। यह पाचन शक्ति को बेहतर करता है, वीर्य गठन को बढ़ाता है, स्मृति को सक्रिय करता है, हवा, पित्त, कफ की वजह से शरीर में हुए असंतुलन को ठीक कर देता है, हीमोग्लोबिन के गठन को बेहतर बनाता है और एक बहुत अच्छा रक्त शोधक है। तो आइए हम इस चमत्कारी फल के चमत्कारी गुणों के बारे में आज जानते हैं। अनार लाता है त्वचा पर चमक। जी हाँ, अनार के पोषक तत्व आपको सुंदर, जवां एवं बेदाग त्वचा भी देते हैं। यह विटामिन सी एवं एंटीऑक्सीडेंट का एक प्रचुर स्रोत है जो बढ़ती उम्र की त्वचा को पोषित कर झुर्रियों को, त्वचा की सुंदरता को कम करने से रोकता है। इसमें और भी अन्य पोषक तत्व होते हैं जो उम्र बढ़ने की प्रक्रिया को धीमा करने में सहायक हैं। प्रतिदिन एक अनार अपने आहार में शामिल करना चाहिए आपको। एथनोफार्माकोलॉजी के जर्नल में प्रकाशित एक अध्ययन के अनुसार अनार कोलेजन संश्लेषण को बढ़ावा और मेटलोप्रोटीनेस वन के उत्पादन को रोककर त्वचा को जवान बनाए रखता है। इसके साथ साथ ये मौखिक स्वास्थ्य को सुधारने में फायदेमंद होता है। जी हाँ, अनार में एंटी प्लांक गुण पाए जाते हैं जो समग्र मौखिक स्वास्थ्य में सुधार लाकर उसे तरोताज़ा कर देते हैं। अनार में मौजूद तत्व दंत पट्टिका यानी कि प्लाक के खिलाफ संरक्षण प्रदान करने में सक्षम होते हैं। पट्टिका गठन को कम करके यह दंत क्षय, पायरिया, मसूड़े की सूजन और कृत्रिम दांतों स्टोमेटिटिस जैसी दंत समस्याओं के जोखिम को कम कर देते हैं।
जीवन के प्राचीन विज्ञान में प्रकाशित एक 2011 के अध्ययन की रिपोर्ट में पाया गया कि अनार के रस से कुल्ला करना पट्टिका गठन को 32 प्रतिशत तक कम कर सकता है। अनार के फायदे हृदय के स्वास्थ्य में सुधार लाने में भी होते हैं। जी हाँ, अनार आपके हृदय के स्वास्थ्य के लिए अत्यंत सेहतमंद होता है। यह रक्त धमनियों को पोषित कर रक्त प्रवाह में सुधार लाता है। इटली में नेपल्स विश्वविद्यालय में किए गए एक 2005 के अध्ययन के अनुसार अनार का रस धमनियों के सख्त होने के उपचार एवं उससे बचाव में मदद करता है। इसके अलावा ब्रिटिश के पोषण जर्नल में प्रकाशित एक 2010 के अध्ययन में पाया गया है कि 800 मिलीग्राम अनार के बीज का तेल ट्राइग्लिसराइड को कम करता है और उच्च घनत्व वाले लिपोप्रोटीन यानी कि एचडीएल अनुपात में सुधार लाता है। इसके बाद अनार के औषधीय गुण स्वस्थ रक्तचाप बनाए रखने में सहायक होते हैं। जी हाँ, अनार उच्च रक्तचाप के रोगियों के लिए भी बहुत लाभदायक होता है। यह एक अच्छा एंटीऑक्सीडेंट है और विटामिन सी एवं नाइट्रिक एसिड का एक अच्छा स्रोत है। इसके पौष्टिक गुण रक्त प्रवाह को नियमित करने एवं रक्त धमनियों को पोषित करने के लिए जाने जाते हैं। यह दिल के दौरे के होने की संभावना को भी बहुत हद तक कम कर देता है। Complementary therapies in clinical practices में प्रकाशित एक 2011 के अध्ययन का कहना है कि अनार का रस सिस्टोलिक रक्तचाप कम करता है। रोजाना एक गिलास अनार का जूस पिएं और रक्तचाप को नियंत्रित करें। अनार का सेवन करते समय रक्तचाप के स्तर को देखते रहें, विशेष रूप से तब जब आप अनार का सेवन ब्लड प्रेशर की दवाइयों के साथ कर रहे हों तब। अनार के स्वास्थ्य लाभों में से एक महत्वपूर्ण लाभ है कि ये जोड़ों के दर्द के लिए फायदेमंद होता है। जी हाँ, अनार जोड़ों एवं उससे संबंधित समस्याओं का भी एक सफल उपचार है। अस्थि संधि शोथ और समग्र जोड़ों के दर्द से राहत पाने के लिए अनार के बीजों का सेवन दैनिक नियमित रूप से करें। यह एंटीऑक्सीडेंट एवं सूजन को कम करने वाले गुणों से युक्त है और जोड़ों में अकड़ एवं सूजन को कम करने में सक्षम है। 2005 में पोषण जर्नल में प्रकाशित एक अध्ययन के अनुसार अनार में ऐसे तत्व समाविष्ट हैं जो जोड़ों को क्षति पहुंचने से रोकते हैं। जोड़ों के दर्द से राहत पाने के लिए आप रोजाना एक गिलास अनार का जूस पिएं, लेकिन यदि आप कोई दवाई ले रहे हैं तो एक बार डॉक्टर से परामर्श जरूर कर लें। आप अनार के जूस एवं किसी भी तेल को बराबर मात्रा में मिलाकर उससे मालिश करने के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। स्मरण शक्ति को बढ़ाता है अनार। जी हाँ, अनार का सेवन करने से स्मरण शक्ति को तो बढ़ावा मिलता ही है, परंतु साथ ही में यह अल्जाइमर यानी कि भूलने की बीमारी जैसे दिमाग से संबंधित विकारों को भी हराने की क्षमता रखता है। 2013 में हुए एक शोध में पाया गया कि अनार दिमाग की क्रियाओं में सुधार लाता है और उम्र संबंधित दिमाग की समस्याओं को भी ठीक करता है। अनार के जूस के फायदे एनीमिया के लक्षणों से लड़ने के लिए भी बेहद लाभकारी होते हैं। अनार एनीमिया से पीड़ित रोगियों के लिए एक संजीवनी बूटी के समान है। यह शरीर में लौह की कमी को पूरा कर रेड ब्लड सेल्स की संख्या को भी बढ़ाता है। यह रक्त में हीमोग्लोबिन की मात्रा में बढ़ोतरी कर उसके प्रवाह में भी सुधार लाता है। इसके अलावा यह विटामिन सी से भी भरपूर होता है, जो लौह के अवशोषण में सहायता करता है। इस फील्ड में हुए शोधों के अनुसार अनार एनीमिया के लिए एक बहुत ही सक्षम डाइटरी सप्लीमेंट है और एनीमिया के लक्षणों से लड़ने में शरीर को पूरा सहयोग देता है। एनीमिया को मात देने के लिए रोजाना अपने सुबह के नाश्ते के साथ एक कप अनार का जूस पिएं। इसका दूसरा विकल्प यह है कि आप अनार के बीजों को पीसकर चूर्ण बना लें और रोजाना सुबह आधा चम्मच चूर्ण गर्म पानी में मिलाकर पी लें, आपको लाभ होगा। इसके साथ साथ अनार के लाभ कैंसर का उपचार करने में भी बेहद लाभकारी हैं। अनार की स्वास्थ्य के लिए गुणवत्ता छोटी छोटी बीमारियों तक ही सीमित नहीं है, अपितु यह कैंसर जैसी बड़ी बीमारी से लड़ने का भी सामर्थ्य रखता है। यह कैंसर की कोशिकाओं का नाश कर ट्यूमर के विकार पर पूर्ण विराम लगाता है। अनार के फल का सेवन प्रोस्टेट, फेफड़े, स्तन एवं स्किन कैंसर में अत्यंत लाभदायक होते हैं। इस फील्ड में किए गए अनेक शोधों ने अनार के स्तन एवं स्किन कैंसर पर सकारात्मक प्रभाव की पुष्टि करी है। अनार कैंसर से बचाव करने में भी अति सक्षम है। कैंसर से बचाव करने के लिए या फिर उसका उपचार करने के लिए अनार को अपने दैनिक आहार में शामिल करना चाहिए। अनार के रस का फायदा है मधुमेह को नियंत्रित करने के लिए। जी हाँ, जो लोग मधुमेह या फिर किसी भी उपापचयी संबंधित बीमारियों से ग्रस्त हैं, उनके लिए अनार बहुत ही फायदेमंद फल है। यह इंसुलिन के प्रति शरीर की संवेदनशीलता को कम करता है और मधुमेह से होने वाली समस्याओं से भी बचाव करता है। पोषण अनुसंधान में प्रकाशित एक 2013 के अध्ययन में पाया गया कि अनार के रस में अद्वितीय एंटीऑक्सीडेंट पॉलीफेनॉल्स यानी कि टैनिन और एंथोसियानिन्स होते हैं, जो टाइप टू मधुमेह को नियंत्रित करने में मदद करते हैं। प्रजनन क्षमता को बढ़ावा देता है अनार। जी हाँ, अनार उन महिलाओं के लिए अत्यंत फायदेमंद होता है जो गर्भवती होने का प्रयास करती हैं। यह गर्भाशय में रक्त प्रवाह को बढ़ाकर उसे सशक्त कर देता है और गर्भपात के खतरे को खत्म कर देता है।
फार्माकोग्नासी पत्रिका में प्रकाशित एक अध्ययन की रिपोर्ट के अनुसार अनार प्रजनन अंगों के स्वास्थ्य को बढ़ावा देता है और गर्भ धारण करने में सहायता करता है। परंतु यह अध्ययन इस बात को भी उजागर करता है कि अनार के अधिकतम सेवन से बचना चाहिए, क्योंकि इसके स्वास्थ्य पर नकारात्मक प्रभाव भी पड़ सकते हैं, जो कि हम आगे आपको बताएंगे कि क्या-क्या लॉस होते हैं अत्यधिक मात्रा में अगर आप अनार के जूस का या फिर अनार का सेवन करते हैं तो। अनार में विटामिन सी और के के साथ-साथ फोलिक एसिड भी होता है, जो गर्भ में पल रहे बच्चे के विकास को बढ़ावा देता है। यह शरीर को चिंता एवं तनाव से भी मुक्ति कराने में सहायक है, जो गर्भ धारण करने में और समग्र स्वास्थ्य में सुधार लाने में मदद करता है। गर्भ धारण की संभावना को बढ़ाने के लिए अनार के बीज और छाल यानी कि तना का चूर्ण बना लें और उन्हें बराबर मात्रा में मिला लें। इस मिश्रण को एक हवा बंद डिब्बे में रख दें और कुछ हफ्ते के लिए रोजाना दिन में दो बार आधा चम्मच पाउडर गर्म पानी में मिलाकर पी लें। रोजाना दिन में एक बार एक गिलास अनार के रस का सेवन भी आप कर सकते हैं। इसके अलावा अब हम आपको बता रहे हैं कि अत्यधिक मात्रा में अनार लेने से क्या नुकसान होता है या किन बीमारियों में अनार का सेवन नहीं करना चाहिए। अनार में मौजूद एंजाइम लीवर में मौजूद कुछ एंजाइमों के कामकाज में बाधा कर सकते हैं। यदि आप लीवर विकारों के लिए किसी भी विशिष्ट दवा पर हैं तो इस फल या इसके रस लेने से पहले अपने चिकित्सक से परामर्श अवश्य कर लें। आप एक डाइट पर हैं और अपने कैलोरी की मात्रा को देख रहे हैं तो यह फल या फिर इसका रस लेने से आपको बचना चाहिए। अनार से कैलोरी में इजाफा होता है, यह वजन बढ़ाने का कारण भी बन सकता है। इस फल की अत्यधिक खपत कई विकारों का कारण बन सकती है। उनमें से कुछ मितली, उल्टी, पेट दर्द और दस्त, ये सारे हो सकते हैं आपको, लेकिन यह लक्षण आमतौर पर कुछ ही घंटों के बाद कम हो जाते हैं। अनार की अत्यधिक खपत जठरांत्र पथ में जलन भी पैदा कर सकती है। इस फल की खपत के कई लक्षण हो सकते हैं जो एलर्जी का कारण बन सकते हैं। उनमें से कुछ एक लक्षण हम आपको बता देते हैं। कुछ भी निगलने में आपको दर्द होने लगेगा, चकत्ते हो जाएंगे, चेहरे में सूजन आ जाएगी, सांस लेने में कठिनाई होने लगेगी, मुंह में सूजन और दर्द होने लगेगा। इसीलिए आवश्यक है कि इसे आप सीमित मात्रा में खाएं और कुछ आवश्यक बातों का ध्यान रखें जो कि हम आपको बता रहे हैं। आप एक सप्ताह तक अनार को कमरे के सामान्य तापमान पर स्टोर कर सकते हैं। यदि आप उन्हें फ्रिज में रखना चाहते हैं तो उन्हें प्लास्टिक में लपेट कर रखें।
अनार के ताज़ा बीज को तीन से चार दिनों के लिए फ्रिज में रखा जा सकता है। अनार के बीज खाने के बाद यदि आपको खाद्य एलर्जी के लक्षण दिखें, उसका सेवन करना तुरंत रोक दें और अपने चिकित्सक से परामर्श लें। अनार के रस का सेवन रक्त संबंधित दवाइयों के साथ डॉक्टर की सलाह लेने के पश्चात ही करना चाहिए। किसी भी प्रकार का अनार पूरक चुनने से पहले हमेशा पहले डॉक्टर से परामर्श अवश्य कर लें। तो देखा दोस्तों आप सभी ने, आज हम आप सभी के लिए अनार के फ़ायदों से जुड़ी हुई जानकारियों को लेकर के उपस्थित हुए थे, लेकिन इसके साथ साथ हम आपको इसके अधिक मात्रा में सेवन से होने वाले नुकसानों को भी बताया। क्यों? क्योंकि आप ये जानते रहेंगे तो ही फ़ायदा इसका उठा सकते हैं आप। तो ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में हम आप सभी से जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।